नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी चमत्कारी औषधि, एक ऐसे चमत्कारी नुस्खे को बनाकर दिखाऊँगा दोस्तों, जो लाखों बीमारियों का इलाज है। दोस्तों, इसके सिर्फ दो चम्मच का यदि आप तीन दिन लगातार सेवन कर लेंगे तो दोस्तों आपके शरीर की हर तरह की बीमारी का इलाज करने की क्षमता इस नुस्खे के पास है। दोस्तों, ये नुस्खा बड़ी-बड़ी बीमारियों का इलाज कर सकता है। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जिस चमत्कारी सामग्री, जिस चमत्कारी औषधि की बात कर रहे हैं वह है दोस्तों अलसी। दोस्तों, अलसी में मौजूद औषधीय गुणों के कारण ही आयुर्वेद में अलसी को एक सर्वोत्तम औषधि की तरह जाना जाता है। दोस्तों, अलसी एंटी फंगल होती है, यानी कि फंगल इन्फेक्शन को खत्म करने वाली होती है। दोस्तों, अलसी एंटीऑक्सीडेंट होती है, इसमें भरपूर मात्रा में, जो मुक्त कणों के प्रभाव को कम करने वाले होते हैं। दोस्तों, अलसी एंटी हाइपरटेंसिव होती है, जो बढ़े हुए ब्लड प्रेशर को तुरंत हाथों हाथ कंट्रोल करने का काम करती है। दोस्तों, अलसी में कोलेस्ट्रॉल लोअरिंग इफेक्ट होता है, यानी कि कोलेस्ट्रॉल को कम करने वाले इफेक्ट होते हैं। दोस्तों, अलसी एंटी डायबिटिक होती है, यानी कि आपके ब्लड शुगर लेवल को चाट जाने वाली होती है, जो आपका ब्लड शुगर बढ़ा हुआ है उसको कंट्रोल करने का काम होती है। दोस्तों, अलसी एंटी थ्रोम्बिक होती है, यानी खून के थक्के जमने की प्रक्रिया को धीमा करने वाला होती है, यानी कि आपके खून के पतला करती है और खून को पतला ही नहीं दोस्तों, आपके खून की सफाई भी करती है। और यदि आपके शरीर का खून साफ होगा तब एक तो आपके चेहरे पर नया ग्लो आ जाएगा, आपकी उम्र बढ़ने की प्रक्रिया रुक जाएगी, चेहरे पर छाइयां फुंसियां हो जाती हैं, झुर्रियां हो जाती हैं, वो आपको दिखाई नहीं देंगी। उल्टा आपका यदि खून साफ होगा तब आपको कोलेस्ट्रॉल की समस्या नहीं होगी, और यदि आपको कोलेस्ट्रॉल की कोई समस्या नहीं है तब आप हार्ट ब्लॉकेज और हार्ट अटैक जैसी बीमारियों से बचे रहेंगे। दिल की बीमारियों का ये एक कारगर इलाज है। दोस्तों, यदि आप मोटापे से परेशान हैं, यानी आप अपने पेट की चर्बी को कम करना चाहते हैं, तो दोस्तों उसमें भी अलसी एक कारगर दवा की तरह काम करती है, क्योंकि अलसी में फाइबर बहुत अच्छी मात्रा में होता है और फाइबर की मौजूदगी के कारण यह शरीर में बढ़े हुए प्लाज्मा और कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद करती है। साथ ही शरीर पर जमी अतिरिक्त चर्बी को कम करने में भी बहुत अधिक मददगार है, जिससे कि आपका वजन तेजी से कंट्रोल होता है। दोस्तों, यदि आप डायबिटीज से बचना चाहते हैं या आपके परिवार में पहले से डायबिटीज है तो आप चाहते हैं कि आपके बच्चों को डायबिटीज ना हो, तो दोस्तों उनका जैसे हम इस वीडियो में बताएंगे तो आज से ही अलसी का सेवन शुरू करा दीजिए, क्योंकि अलसी Diabetes के खतरे को कम करती है और Diabetes की बीमारी से होने वाले कॉम्प्लिकेशन से भी बचा कर रखती है। सर्दी खांसी का भी कारगर इलाज है दोस्तों अलसी। दोस्तों लीवर के सभी रोगों में एक कारगर दवा है अलसी। जैसे फैटी लीवर हो गया, लीवर से जुड़ी, लीवर आपका कमजोर है, लीवर से जुड़ी कोई भी बीमारी है, इन सब में अलसी एक कारगर दवा की तरह काम करती है और आपको इन सब बीमारियों से बचा कर रखती है। दोस्तों यदि आपका पाचन कमजोर है और आप अपने पाचन को मजबूत करना चाहते हैं, पेट के रोगों से हमेशा हमेशा के लिए बचे रहना चाहते हैं, दोस्तों तब भी अलसी आपके लिए कारगर दवा है, क्योंकि ये आपके पेट के रोगों का इलाज करेगी, पाचन को मजबूत करेगी, आंखों की रोशनी को बढ़ाने में भी बहुत अधिक कारगर है अलसी। खून की कमी का इलाज करने के लिए भी अलसी बहुत कारगर दवा है। कैल्शियम की कमी को दूर करेगी, आपकी हड्डियों को वज्र के समान मजबूत बनाएगी और जोड़ों के दर्द, गठिया या कमर का दर्द, घुटनों का दर्द, किसी भी प्रकार का दर्द हो उसका इलाज करेगी। और दोस्तों आपने इसको खाना भी बिल्कुल सिंपल तरीके से। दोस्तों आपने इस नुस्खे को बनाने के लिए सिर्फ दो ही सामग्री की आवश्यकता है। पहली जो मुख्य सामग्री है वह है दोस्तों अलसी और दूसरा चाहिए आपने इसके लिए एक कटोरी दही। तो चलिए आपको बताते हैं कि आपने इस नुस्खे को बनाना कैसे है और फिर इसका सेवन करना कैसे है। दोस्तों आपने क्या करना है, अलसी को हल्का सा सेक कर इसको ग्राइंड कर लेना है और इसका पाउडर बना लेना है, जैसे कि ये हमने बना लिया। अब आपने इस एक कटोरी दही के अंदर इस अलसी के दो चम्मच पाउडर को डालना है और उसको मिक्स कर देना है। दोस्तों ये हो गया आपका नुस्खा रेडी। और दोस्तों यदि आप इसमें स्वाद के लिए शहद मिलाना चाहें या इसको और भी अधिक पावरफुल बनाना चाहें तो दोस्तों आप इसमें शहद का प्रयोग भी कर सकते हैं। एक चम्मच, एक से दो चम्मच आप इसमें शहद मिला सकते हैं। और दोस्तों आप इसका सेवन सुबह खाली पेट कीजिए और यदि आपको Diabetes है तब आपने इसमें शहद का प्रयोग नहीं करना है, तब आपने इसको विदाउट हनी ही सेवन करना है। और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तो आपके शरीर की इम्यून पावर, रोगों से लड़ने की शक्ति बढ़ जाएगी और आपके शरीर की बहुत तरह की बीमारियों का इलाज हो जाएगा। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी आज से ही इस नुस्खे को अपने घर पर बनाकर प्रयोग कीजिए और अपने शरीर की बहुत सारी बीमारियों का घर पर ही इलाज कर दीजिए। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।